हेलो, मैं चंद्रिका राजपूत Gopinath Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम जो बनाने जा रहे हैं वो है बेसन से बनी मिठाई है। जो मीठा खाना पसंद करते हैं उनको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बड़ा बर्तन लेके इसमें तीन बाउल बेसन ले लेंगे। बेसन अभी पिसा ही लिया है तो ज़्यादा फूला फूला है। और वही बाउल के नाप से हम तीन बाउल शुद्ध देसी घी ले लेंगे। वही बाउल फिर से हम चीनी भर के ले लेंगे, तो चीनी भी तीन बाउल लेनी है। तो एक ही बाउल से हमें नाप लेना। बहुत कम सामान में ये स्वीट बन जाती है, सिर्फ बेसन, चीनी, घी और थोड़ा सा दूध, हमें और कुछ नहीं चाहिए। तो सबसे पहले हम जो ये बेसन है इसमें हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे शुद्ध घी और घी में ऐड कर देंगे दूध। दोनों को मिक्स कर देंगे और ऐसे धीरे-धीरे सारे बेसन में मिला देंगे। तो इस तरह से इतना हमारा घी और दूध लेना है कि इस तरह का हमारा बेसन हो जाए। और जो हमने नाप के लिए लिया था उसमें से ही घी लेना है। यहाँ हम बेसन को ऐसे प्रेस करके रख देंगे, ढक के रख देना है पंद्रह मिनट के लिए। अब हम एक छन्नी लेंगे, ये गेहूँ छानने की छन्नी है, इसमें हम ये बेसन छान लेंगे और ऐसे हाथों से फिर प्रेस करते हुए हमें छान लेना है। तो ये प्रोसेस करने से हमारी ये मिठाई बहुत सॉफ्ट बनती है, तो ये करना ज़रूरी है। और इस तरह से हम हाथों से पूरा बेसन छान लेंगे और इस तरह से बेसन का दाना दाना जैसे छोटा छोटा दाना होता है इस तरह से हो जाएगा। बिल्कुल इस तरह से हो जाने से हमारा ये sweet अच्छी बनेगी। तो यहाँ हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे, इसमें हम घी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे।
और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रख के इसको ऐसे चलाते हुए हमें पकाना है। और ये बेसन अच्छी तरह से पकेगा, तब भी हमारी ये स्वीट अच्छी बनेगी। कच्चा नहीं रहना चाहिए। ये स्वीट हम चाशनी करके तैयार करेंगे। तो यहाँ हम एक तार की चाशनी बनाएँगे। कभी-कभी चाशनी की जो मिठाई बनाते हैं वो ठंडी का मौसम हो तो जल्दी जम जाती है और गर्मी का मौसम हो तो थोड़ी ज़्यादा देर लगती है। तो ये मिठाई पर वातावरण की भी असर रहती है। तो यहाँ हमारा ये बेसन ऐसे कंटिन्यू चलाते हुए हम पकाएंगे और ये ज़्यादा है तो इनको पकने में थोड़ी ज़्यादा देर लगेगी। यहाँ बेसन फूल गया है। फिर जब ये सारा फूला हुआ बैठ ना जाए तब तक हमें पकाना है और इनको पकाते हुए हमें 25-30 मिनट जितना समय लगा है। अब हमारा ये बेसन पक गया है। आप चाहो तो इसको थोड़ा और भी पका सकते हो। यहाँ अच्छी सुगंध भी आने लगी है। अब हम इस इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। वही कढ़ाई हम गैस पर रख देंगे और इनमें चीनी ऐड कर देंगे। और जो चीनी डूब जाती है इतना ही हमें पानी ऐड करना है, ज़्यादा पानी नहीं लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और ये चाशनी बनाते वक्त भी हमें कंटिन्यू चलाना है। कुछ देर के लिए ये चाशनी भी हमारी ऐसी फूल जाती है। इसके बाद वो ये बबल्स बैठ जाता है। आप यहाँ देख सकते हो सारे बबल्स बैठ गए हैं और हम ऐसे हाथों में लेके चेक करेंगे, एक तार बनता है तो ये हमारी चाशनी एक तार की हो गई है। इनमें हम जो हमने प्लेट में निकाल के रखा था वो बेसन ऐड कर देंगे।
और इनको भी हम 10 मिनट जितना हम गैस पर ही कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करेंगे। यहाँ हमने कोई फूड कलर यूज़ नहीं किया है। आप चाहो तो थोड़ा ऑरेंज कलर का जो फूड कलर आता है वो यूज़ कर सकते हो, तो इसका लुक बहुत अच्छा लगेगा। अब ये कंटिन्यू चलाते हुए 10 मिनट हो गई है। अब हम इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इन पर ये बादाम जो हमने काट के ली थी इसको हम ऐसे रख देंगे ताकि हमारी ये मिठाई देखने में अच्छी लगे। इसको हम ओवरनाइट रहने देंगे। इसके बाद सुबह में हम कट लगाएंगे। तो ये मिठाई हमारी बहुत सॉफ्ट बनी है। धीरे धीरे पूरी प्लेट में हम कट लगा देंगे। यहाँ हमारी पूरी प्लेट में कट लग गया है। अब हम इनको निकाल लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो ये मिठाई कितनी सॉफ्ट बनी है। कुछ घंटों के बाद ये थोड़ी ठीक हो जाएगी। अभी ये थोड़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आपने कभी ना बनाया हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना। मेरी चैनल पे नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे हम एक नए वीडियो के साथ।